आज की वीडियो में मैं आपको दो ऐसे रिकॉर्ड निकालना सिखाऊंगा जिनकी मदद से fantasy league में आप बहुत ही अच्छी टीम बना पाएंगे और इस IPL में उसका पूरा का पूरा फ़ायदा उठाते हुए अगर किस्मत ने साथ दिया तो पैसे भी जीत पाएंगे। वो दो रिकॉर्ड क्या है? पहला रिकॉर्ड ये है कि IPL में कोई भी खिलाड़ी किस ground पे कैसा परफॉर्म करता है, यह मैं आपको निकालना सिखा दूंगा। साथ ही मैं आज आपको यह भी बताऊंगा कि कोई भी batsman किस बैटिंग पोजीशन पर IPL में कैसा परफॉर्म करता है, यह भी मैं आपको बता दूंगा। जैसे कि आपने सुना होगा कि विराट कोहली इस सीजन में ओपनिंग करने वाले हैं, तो मैं आपको बताऊंगा कि विराट जब ओपनिंग करते हैं IPL में तो उनका परफॉर्मेंस कैसा होता है। ये दो रिकॉर्ड जब आप निकालना सीख जाएंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप जो है अच्छी टीम बना पाएंगे। तो देखिए, इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना है, एक भी सेकंड का वीडियो जो है आप स्किप मत कीजिएगा। स्किप करने से होता है कि आप मेन मेन पॉइंट कभी छूट जाता है और आप समझ नहीं पाते हैं, फिर आप मुझे कहते हैं कि समझ में नहीं आया। तो आपको अगर वीडियो समझना है, आपको अगर ये रिकॉर्ड निकालने का तरीका अच्छे से सीखना है तो पूरा वीडियो देखिए। हो सकता है वीडियो लंबा हो जाए तो पॉज करके देखिए, लेकिन पूरा वीडियो देखिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर मैं इस तरह के रिकॉर्ड निकालना लगातार सिखाता रहता हूँ। मैंने कई ऐसे वीडियो बनाए हैं जिनकी मदद से आप इंटरनेशनल क्रिकेट, IPL, कोई भी और डोमेस्टिक लीग, उसका रिकॉर्ड चुटकियों में निकालना सीख जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, welcome to another video of real king of cricket. जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप IPL में किसी भी खिलाड़ी का किसी भी ground पर परफॉर्मेंस जो है, रिकॉर्ड जो है चुटकियों में निकालना कैसे सीख जाएंगे। साथ ही मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि IPL में कोई भी batsman किस बैटिंग पोजीशन पर कैसा परफॉर्म करता है। तो ये दोनों रिकॉर्ड निकालने के लिए मुझे जाना होगा अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो चलिए अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और हमने वो वेबसाइट पहले से ओपन कर रखा है जिस पे मैं आपको सिखाने वाला हूं कि ये दो रिकॉर्ड आप कैसे निकालेंगे। कोई भी batsman ने किस ground पे, या कोई भी batsman या बॉलर कोई भी हो, कोई भी क्रिकेटर ने IPL में किस ground पे कैसा परफॉर्म किया है, पहले ये निकालना सिखाऊंगा। फिर सिखाऊंगा कि IPL में किसी batsman ने किस बैटिंग पोजीशन पे कैसा परफॉर्म किया है विथ एग्जाम्पल। एग्जाम्पल मैं दूंगा रोहित शर्मा और विराट कोहली का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस वेबसाइट पे आएंगे। इस वेबसाइट का नाम है how stat dot com. मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है इस पर, इस वीडियो उसके जरिए मैंने आपको रिकॉर्ड निकालना सिखाया है एक, और आज ये दूसरा वीडियो है how stat dot com का, आज मैं दूसरा वीडियो बना रहा हूँ। नॉर्मली मैं स्टैट्स निकालना सिखाता हूँ E S P N cricket info पे जो मौजूद है स्टैट्स गुरु उससे, लेकिन स्टैट्स गुरु से आप केवल इंटरनेशनल क्रिकेट के स्टैट्स निकाल सकते हैं। अगर आपको IPL के स्टैट्स निकालने हैं तो उस पर भी मैंने बनाया है E S P N cricket info से आप कैसे स्टैट्स निकाल सकते हैं, उसका लिंक मैं ऊपर दे देता हूँ। उस पर जो स्टैट्स, लेकिन उसको कुछ लिमिटेशन है, वो आप उससे वही स्टैट्स निकाल सकते हैं। लेकिन इस तरह के स्टैट्स की किस ground पर किस खिलाड़ी ने IPL में कैसा परफॉर्म किया, IPL में कोई batsman किसी किसी, किसी खास बैटिंग ऑर्डर पे कैसा खेलता है, ये सब निकालना है तो आपको how stat पे आना होगा। तो how stat पे सबसे पहले आप देखेंगे लेफ्ट साइड में जाएंगे तो देखेंगे कई सारे इसमें मेनू मेनू आइटम बने हुए हैं। इसमें आपको मोर रिकॉर्ड्स एंड स्टैटिक्स ये वाला जो सेक्शन है इस पर क्लिक करना है और मोर रिकॉर्ड्स एंड स्टैटिक्स में आप जो है सबसे नीचे जो है IPL इस पर क्लिक करेंगे। इसमें आप आ जाइए IPL सेक्शन, चूंकि हमें किसी इंडिविजुअल का निकालना है कि कौन सा इंडिविजुअल कैसा करता है तो उसके हिसाब से चलते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा प्लेयर प्रोफाइल्स एंड स्टैटिक्स, इस सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा रोहित शर्मा और विराट कोहली का, तो सबसे पहले रोहित शर्मा का एग्जाम्पल लेते हैं। रोहित शर्मा पहले यहाँ तो सीजन में हम ऑल सीजन कर देंगे और टीम चुन लेंगे मुंबई इंडियंस, क्योंकि रोहित शर्मा मुंबई इंडियंस के कप्तान हैं। ये रहे आरजी शर्मा जो दिख रहा है यही है रोहित शर्मा, इस पर हम क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही हम क्लिक करेंगे ये निकल के रोहित शर्मा का पूरा प्रोफाइल पेज जो है how stat पे निकल करके सामने हमारे आ जाता है। तो सबसे पहले मैंने आपको कहा था कि क्या निकालना है कि कौन सा खिलाड़ी किस ग्राउंड पे कैसा परफॉर्म करता है। तो मतलब रोहित शर्मा ने IPL में अपने IPL करियर में किस ग्राउंड पे कैसा परफॉर्म किया ये निकालना है। ये देखिए परफॉर्मेंस एनालिसिस जो है इसमें एक सेक्शन है परफॉर्मेंस बाय ग्राउंड, इस पे आपको क्लिक कर देना है परफॉर्मेंस बाय ग्राउंड पे। तो रोहित शर्मा के सभी ग्राउंड पे जो उनका परफॉर्मेंस है ये निकल करके सामने आ जाएगा। बैटिंग बॉलिंग दोनों, बैटिंग पे यहाँ है, बॉलिंग चाहे तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बॉलिंग भी आ जाएगा, बैटिंग पे क्लिक करेंगे तो बैटिंग पे आ जाएगा। देखिए अरुण जेटली स्टेडियम, अरुण जेटली स्टेडियम आपको पता है कहाँ है? अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में है। दिल्ली का जो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम था उसको अब अरुण जेटली स्टेडियम कहते हैं। यहाँ पे रोहित शर्मा ने IPL में 10 मैच खेले हैं, 10 मैच की दसों पारी में उन्होंने बैटिंग की है। इसमें उन्होंने 304 रन बनाए हैं। एवरेज जो है उनका जो है 33.78 का है। सेंचुरी उन्होंने यहाँ पे एक भी नहीं बनाई है, 50 यहाँ पे दो बनाई है। इसी तरह से देखिए उसका अच्छा रिकॉर्ड देखते हैं उनका कहाँ पे, देखिए अच्छा रिकॉर्ड उनका ईडन गार्डन्स में है। ईडन गार्डन्स में रोहित शर्मा बड़ी बड़ी पारी खेलते हैं, हम सब जानते हैं, है कि नहीं। तो देखिए ईडन गार्डन्स में रोहित शर्मा ने तेरह मैच खेले हैं, तेरह मैचों में उन्होंने यहाँ पे तीन हाफ सेंचुरी जमाई है और एक सेंचुरी जमाई है। मतलब ईडन गार्डन में रोहित शर्मा का परफॉर्मेंस अच्छा है। एवरेज भी जो है 46.60 का है और रन जो उन्होंने यहाँ पे टोटल केवल तेरह मैचों में 466 रन बनाए हैं। मिल गया ना आपको रोहित शर्मा का ईडन गार्डन पर कैसा रिकॉर्ड था, बिल्कुल आसानी से 30 सेकंड के अंदर में। इसी तरह से किसी भी स्टेडियम में आप, जैसे कि पिछला जो IPL हुआ था वो हुआ था यूएई में, तो यूएई में जैसे शारजा क्रिकेट स्टेडियम है तो वहाँ पे देख लीजिए तीन मैच रोहित शर्मा ने खेले और बहुत ही ख़राब उनका परफॉर्मेंस था। तीन मैच में जो है वो केवल जो है चौदह रन बना सके थे।
बहुत ही ख़राब था। इस बार कहाँ कहाँ मैच होना है, जैसे दिल्ली मैच होना है, दिल्ली का तो मैंने आपको बता ही दिया, कोलकाता में मैच होना है तो ईडन गार्डन्स का मैंने आपको बता ही दिया। लेकिन एम चिदम्बरम चेन्नई में देखिए, चेन्नई में रोहित शर्मा ने आठ मैच खेले हैं और सिर्फ एक सौ बावन रन बनाए हैं। यानी कि चेन्नई में मुंबई का <laughs> मैच होगा तो आपको रोहित शर्मा को चुनने में थोड़ा सा जो है सतर्कता बरतनी होगी। लेकिन रोहित शर्मा बड़े खिलाड़ी हैं, ये कहीं भी जो है अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। ऑल्दो रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन कई बार मैं देखूंगा कि सामने वाली टीम कौन है, सामने वाली टीम में बॉलर्स कैसे हैं, रोहित शर्मा का फॉर्म कैसा है, इस सबको देख करके तब जा करके कोई मैं एक एजुकेटेड गेस जिसको कहते हैं कि आप करते तो गेस ही हैं, क्योंकि क्रिकेट में कोई नहीं जानता कि कौन सा batsman कैसा खेलेगा, लेकिन वो गेस भी जो है एजुकेटेड और शिक्षित गेस होगा, तो उस हिसाब से मैं टीम चुनूंगा। जैसे एम चिन्ना स्वामी बेंगलोर में भी इस बार मैच है, तो बेंगलोर में भी रोहित शर्मा का रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है। इस तरह से आप आसानी से निकाल सकते हैं। अब मैं दूसरा एग्जाम्पल आपको देता हूँ विराट कोहली का। इसके लिए फिर से मैं बैक जाना होगा और वही प्लेयर्स एनालिसिस वाले जहाँ प्लेयर, हाँ यहाँ पे आ गए। यहाँ पे हमने सीजन ऑल पहले ही कर रखा है, हम आरसीबी सेलेक्ट कर लेते हैं, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु, और इसमें हम खोजते हैं विराट कोहली को। कहाँ गए भाई कोहली भाई साहब, ये रहे कोहली जी, इन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आ गया, उन विराट कोहली का प्रोफाइल पेज खुल गया। इसमें हम जाएंगे परफॉर्मेंस बाय ग्राउंड पे, चले गए। अब देख लीजिए खुल के आ गया। विराट कोहली ने दिल्ली में, दिल्ली के हैं विराट कोहली, मूलतः रहने वाले तो विराट कोहली दिल्ली के ही हैं, और उन्होंने नौ मैचों में दिल्ली में जो है देखिए चार सौ अट्ठाईस रन बनाए, एवरेज भी है seventy one point three three का, शानदार है। यानी कि दिल्ली में मैच होगा अगर कभी आरसीबी का तो मैं विराट कोहली को ज़रूर सेलेक्ट करना चाहूँगा, क्योंकि नौ मैचों में यहाँ उन्होंने यहाँ पे पाँच फिफ्टी जमाई है, पाँच फिफ्टी नौ मैचों, मतलब हर दूसरे मैच में फिफ्टी, और क्या चाहिए। इसी तरह से ईडन गार्डन्स में उन्होंने दस मैचों में तीन सौ सात रन बनाए हैं, बहुत अच्छा नहीं कह सकते, सेंचुरी हालांकि बनाई है लेकिन बहुत अच्छा नहीं है। एम चिन्ना स्वामी बेंगलुरु में उनका जो रिकॉर्ड है, जो होम ग्राउंड है, इस बार तो होम ग्राउंड पे खेलना नहीं है, वैसे वहाँ यहाँ पे उन्होंने पचहत्तर मैचों में दो हज़ार तीन सौ छियालीस रन बनाए हैं, छत्तीस का एवरेज है, ठीक है। एम चिदम्बरम चेन्नई में उन्होंने नौ मैच खेले हैं और दो सौ इक्यानवे रन बनाए हैं, बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन जैसा भी रिकॉर्ड है वो आप जो है यहाँ पे तुरंत और बहुत ही आसानी से जान लेंगे। तो चलिए अब दूसरे रिकॉर्ड की बात करते हैं। मैंने कहा था कि आज आपको सिखाऊंगा कि कौन से batsman किस बैटिंग पोजीशन पर कैसा परफॉर्म करते हैं। एग्जाम्पल विराट कोहली का ही लेते हैं, क्योंकि विराट कोहली ने कहा है कि इस बार जो है वो IPL में फिर से जो है ओपनिंग करेंगे। दो हज़ार सोलह में भी उन्होंने ओपनिंग की थी और एक सीजन में चार सेंचुरीज बनाई थी। ये तो मुझे याद था, लेकिन आपको याद ना भी हो तो भी आप बेहद आसानी से खोज खो, खोज सकते हैं इस रिकॉर्ड को। वापस चलते हैं विराट कोहली के मेन पेज पे, इस शुरुआत से आपको बताता हूँ। चलिए हम how stat dot com पे आ गए, एकदम स्टार्ट से डिलीट करके सब हटा के मान लिया how stat dot com हमने खोल लिया है, ठीक है। ये रहा होम पेज। इसमें हम जाएंगे लेफ्ट साइड में, कहाँ पे मोर रिकॉर्ड्स एंड स्टैटिक्स में हम जाएंगे, है ना। इसमें जाएंगे कहाँ पे, IPL में।
IPL में हमको कहाँ जाना है, प्लेयर प्रोफाइल्स एंड स्टैटिक्स वाले सेक्शन में जाना है। यहाँ जाएंगे, इसमें हमें जाना है ऑल सीजन कर देना है और टीम सेलेक्ट कर लेनी है आरसीबी। फिर से खोल लेते हैं, विराट कोहली खोजते हैं। भाई साहब विराट कोहली आ जाओ, ये रहे, आ गए विराट कोहली भाई साहब। अब हमें जानना है किस बैटिंग पोजीशन पे, तो जहां मैंने आपको अभी दिखाया था कि परफॉर्मेंस बाय ग्राउंड, वहीं पे देखिएगा दो पायदान नीचे है परफॉर्मेंस बाय बैटिंग पोजीशन। जी हाँ, इसीलिए मैंने ये वीडियो एक साथ बनाया कि दोनों आपको एक ही पेज पे मिल जाएगा। तो विराट कोहली का IPL में परफॉर्मेंस बाय बैटिंग पोजीशन यानी कि किस क्रम पे कैसा रिकॉर्ड है उसको जानने के लिए यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है, सिंपल सी बात है। और देखिए आ गया, ओपनिंग में विराट कोहली ने अब तक इकसठ मैचों में ओपनिंग की है, बारह बार नॉट आउट रहे हैं। गजब है यार, मतलब ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट नॉट आउट रखते हैं ओपनिंग करते हुए, बहुत ही इनक्रेडिबल रिकॉर्ड है। और एवरेज है उनका forty seven point eight six, मतलब IPL में उन्होंने ओपनिंग भी की है, नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पाँच, नंबर छः, नंबर सात पे भी बैटिंग की है। और उसमें सबसे अच्छा उनका रिकॉर्ड कहाँ पे है, ओपनिंग में ही है। तो इन्होंने, इसका मतलब है कि विराट कोहली ने बहुत अच्छा डिसीजन लिया है ओपनिंग करने का, और उनका स्ट्राइक रेट भी ओपनिंग में बहुत अच्छा है, एक सौ चालीस का है। इससे अच्छा स्ट्राइक रेट उनका केवल नंबर सिक्स पे है और तब वहाँ पे उनका स्ट्राइक रेट है वन फोर्टी फोर का, लेकिन नंबर सिक्स पे उन्होंने केवल तेरह पारियाँ खेली हैं, जबकि ओपनिंग में उन्होंने इकसठ पारियाँ खेली हैं और दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस रन बनाए। नंबर तीन पर वो सबसे ज़्यादा खेले हैं, टीम इंडिया के लिए भी नंबर तीन पर टी ट्वेंटी में अक्सर खेलते हैं, ओडीआई में भी। तो नंबर तीन पर भी उनका रिकॉर्ड अच्छा है, छत्तीस का है, स्ट्राइक रेट एक सौ तेईस का है। लेकिन ओपनिंग में बिल्कुल ही अलग batsman नजर आते हैं विराट कोहली, इसलिए मुझे लगता है उन्होंने इस बार जो है वापस से ओपनिंग करने का फैसला किया है, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में जो है अब पहले मिडिल ऑर्डर में प्रॉब्लम थी आरसीबी की, लेकिन अब मिडिल ऑर्डर की प्रॉब्लम जो है आरसीबी की सॉल्व हो गई है और लगभग शायद सॉल्व हो गई है, क्योंकि आ गए ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैक्सवेल जो है उनकी टीम में आ गए, तो मिडिल ऑर्डर में फायर पावर देंगे। तो ये रिकॉर्ड आपको निकालना, मैंने आपको आज दो रिकॉर्ड निकालना सिखाया है बॉस। पहला कि कोई भी खिलाड़ी किस ग्राउंड पे कैसा परफॉर्म करता है, अभी जैसे मैंने एक batsman का निकाल के दिखाया, इसी तरह से आप एक बॉलर का भी निकाल करके देख सकते हैं। रोहित शर्मा में जैसे मैंने दिखाया था बैटिंग बॉलिंग दोनों था ना, इस तरह से हर खिलाड़ी का बैटिंग बॉलिंग, जिसने एक भी बॉलिंग एक भी ओवर फेंका होगा IPL में, उसका बॉलिंग का भी रिकॉर्ड होगा और बैटिंग का भी रिकॉर्ड होगा। तो हर खिलाड़ी का बैटिंग बॉलिंग का रिकॉर्ड निकल जाएगा, साथ ही आपको निकल जाएगा कि किस खिलाड़ी ने किस बैटिंग पोजीशन पे कैसा परफॉर्म किया है।
देखा दोस्तों कितनी आसानी से आपने सीख लिया ये दो बड़े रिकॉर्ड निकालना। अगर वीडियो पसंद आई तो बॉस को लाइक तो ठोक ही दो ना एक, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। जल्दी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and love you.